हलो फ्रेंट्स मैं किसम को मार रहा हूं और मैं आपको मेरी यूट्यूब चैनल में स्वाइब कर रहा हूं और आज मैं बहुत दिनों के बाद भीड़े बना रहा हूं ठीक है दस वारा दिन के बाद और असा करता आप सब अच्छे होंगे और अगर आपका साइध एक्जाम ह पर सो इसके लिए आपको अल दिवेस्ट और अगर मैं खुद के बात करूं तो मेरा तो मतलब इस वेप्यों का प्रिलिंट नहीं होता तो मुझे पता भी था ठीक है मैं 95 परसंट शूर भी था मुझे मेरा नहीं होने वाला और इसके बाद अब अशिस्टन का पेपरी मेरा यह से फॉर्माल लीटी के लिए जाए तो इसा तो में नहीं करने माला विल्कुर और एक्टी सी का सिलाबस भी थोड़े डिफ्रेंट है काफी डिफ्रेंट है हमारे जो बैंकिंग या फिर एक से की सिलाबस से कॉंपेर करें तो तो इसमें है साथ 120 मार्क का पेपर रहता है तो उसके लिए ज्यादा में नहीं था लेकिन बाकि जो पार्ट प्रू की बात करें उसमें रहता है मैं अगर मैं खुद की बात कुन हो तो मेरा इसलिए मैरा फिजिस का मेरा मतलब जो कॉंसेप्ट काफी खराब है ठीक है मैंने बीटेक में फिजिक्स मेरा था ग्रावजे अगर मैं रेट करना चाहूं तो फिजिस को मैं आउट ऑप 10 वान डेट कर सकता हूं अपना मैं गेट के लिए प्रिवैस्ट कर रहा था गेट क्वालिफाय किया था तो मैंने उनसे पढ़ा अभी मेरा में मोटिब जो था ना अगर मैं खुद की प्रिपेरिशन स्ट्राटि मुझे कुछ आइडिया नहीं था क्यूंकि मैं पहले बर 80 से का इसम दे रहा हूं उससे पहले मैं कभी नहीं दिया और उसके बाद मैंने यह सोचा कि चोलो पहले सिलावस खतम करते हैं जो मैं पार्ट एक के लिए जयाद है इतना कुछ इस्यू था ने ठीक है और पार्ट मुझे पहले यह था कि मैं दो साल तीन साल पहले पढ़ा था तो उसके बाद तो मेरा वह भी थोड़ा याद नहीं था तो इसके लिए मेरा पहला में यह मोटिब था कि कि मुझे सिलावस कैसे कॉंप्लिट करना है डिसेंबर पांस तक तो आज है डिसेंबर तीन अगर मैं सब्सक्राइब तो मैंने अलड़ी मैंने बना दिया है मैं इतना बुरा हूं तो मैं यह भी जाज नहीं कर सकता है कि सार अच्छे पढ़ा रहें कि बुरा पढ़ा रहें तो सर ने जो ही पढ़ा है अभी तक तो ज्यादा कोश्चिन पहां पे सॉल्व कराते नहीं ठीक खाल पहले लास्त बारा दिन तक मेरा इहीं मुटिव था कि मुझे सिलावस कंप्लेट करना है मैंतमेडिस और फिजिस का तो एक्जाम होगा सट्थे को आज कितना है तीन तरिक तो मैंतमेडिस का सिलावस मेरा अलमस्ट खतम हो चुका है फिजिस का मेरा 70-60 परसें तक साहिद मे बात है कि मैं आज जा रहा हूं से तो थोड़ा गया में अगlor नहीं कर पाया तो मैं जा रहा हूं सट्पिट लाने के लिए तो मैं आस जा रहा हूं कल तो मेरे बिल्कुल नहीं पड़ सकता तो तो ने चला खता करनेके लिए 2-3 को फ्शे-7 को क्योंकि सर्कार फिजीक सरकाइब तो 12-14 को खतम होगा लेकिन उनका डिफरेंट कोर्स भी है तो बहां से मैं सिलावस कर दूगा और इसके बाद मॉक्स लगना स्टाट कर दूगा ठीक है फिजीक सो मैं जयादा फोकस रहेगा तो एक्जाम की बात करूँ तो एक्जाम 120 मार्का होता है और ला कि मुझे मैं मुझे पहले भूल देना मुझे सिलावस करें चेएब कर दो कर दो तो उसके बाद ही मौक लगा और उसके बाद मुझे आइडे रहेगे कि मैं कहा पर स्टाट कर रहा हूं अगर मतलब जॉब लेने के लिए अगर यहां पर मुझे क्लियर करना है तो मुझे मिनिम्मूम सो माक्स चाहिए ठीक है नाइटी से भी काम चल जाएगा तो पार्ट अ में ज्यादा स्कॉर कर सकता हूं ठीक है अगर स्कॉर कर दोगा तो बस यह पर टू में ज्यादा मुझे स्कॉर करना रहेगा 50 का असपास और यहां पर मल्टी स्ट में होता है तो नॉर्मलिजिशन भी रहता है अगर हार्ट मतलब इस स्ट आया तो बस बही ता और अभी मेरा वही चल ला है और मैं काफी मद सती बता रहा हूं मैं अभी जो रहते हैं बिल्कुल कुछ आड़े नहीं है मैं अपने तरीके से जो मैं यह सोच रहा हूं इसे ही चलना हूँ वह लेकिन बाद में एक्जाम में क्या होता है तो एक्जाम के दिन ही पता चलेगा ठीक है और अगर आप प्रिपैसन कर रहे हैं अगर आप कुछ डिफरेंट स्ट्राटेजी फोलो कर रहे हैं तो आप मुझे क्या कर रहे हैं और कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो वह भी देख सकते हैं ठीक है वह काफी हेल्प करेगा लेकिन चैनल में ठीक है अगर मैं कुछ नहीं करता न तो खाली दिमाग सेतान करता है तो इसलिए गेम खेल के पुड़ा था तो इसलिए मैंने वही एटीजी का फॉर्म भर दिया लेकिन देखते हैं क्या होता है एकजामे अगर आपको चैनल कर सकते हैं वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और ठैक्यू पर राचिंग जय जगना धन्यवाद